हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में छत्तीसगढ़ ऑब्जेक्टिव जीके सीरीज़ का यह सैंतीसवां नंबर का क्लास है। अगर आप पिछले क्लास नहीं देखे होंगे तो जाकर बिल्कुल देख लेना, सैंतीस नंबर का क्लास है, ठीक है। कल छत्तीस नंबर का क्लास आपको पढ़ाया था। इसमें हम क्या है, टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। इसके साथ आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट और भी आपको बताता हूँ। अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो आपका पच्चीस से तीस क्वेश्चन, ठीक है, इसी वीडियो में कवर हो जाएगा। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना। पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ जाओ, टेलीग्राम चैनल में आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। तो चलिए, आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, ठीक है, छत्तीसगढ़ राज्य की औसत वार्षिक वर्षा कितनी होती है? तो देखो 2011 में क्वेश्चन पूछा गया था, उस हिसाब से हमारा क्या है, ऑप्शन डी सही है। लेकिन अभी वर्तमान में छत्तीसगढ़ में कितना वार्षिक वर्षा होती है, तो 1200, ठीक है, 1200 मिलीमीटर। कितना? 1200 मिलीमीटर। अगर सेंटीमीटर में पूछेगा तो एक सौ पच-, एक सौ पच्चीस सेंटीमीटर भी बोल सकते हो, लेकिन आप इसको एक सौ उनतीस सेंटीमीटर, अभी वर्तमान में एक सौ उनतीस सेंटीमीटर छत्तीसगढ़ में औसत वार्षिक वर्षा होती है। इतनी चीज़ों को आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए, ये जो इसका अपडेट दिया है इसमें देखो 1200 से लेकर 1250 मिलीमीटर छत्तीसगढ़ में, ठीक है। तो वही चीज़ आपको बताया हूँ 1200 से, ठीक है। तो चलिए अगला क्वेश्चन है, ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन देखेंगे। हमारा ये तेईसवां क्वेश्चन है, ठीक है। कल बाकी क्वेश्चन किए थे, फिर उसके बाद वाला क्वेश्चन आप कर रहे हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इस राज्य की जलवायु कैसी है? तो इस राज्य की जलवायु को आपको बताना है कैसी है। तो इस राज्य की जो जलवायु है वो ऑप्शन बी उष्णकटिबंधीय जलवायु है, ठीक है। उष्णकटिबंधीय जलवायु क्यों है? तो देखो, जो छत्तीसगढ़ राज्य, अगर आप जो ग्लोब को देखेंगे तो ग्लोब में एक क्या है, बीच में एक काल्पनिक रेखा खींची जाती है जो पृथ्वी को दो बराबर भागों में विभक्त कर देती है, तो उसको भूमध्य रेखा बोलते हैं। भूमध्य रेखा के ऊपर की ओर आप जाओगे साढ़े तेईस डिग्री तो कर्क रेखा मिलता है, और दक्षिण की ओर जाओगे तो साढ़े तेईस डिग्री मकर रेखा मिलता है, ठीक है, दक्षिणी अक्षांश में। तो कर्क रेखा और मकर रेखा की जो बीच का जो एरिया रहता है, ठीक है, उसी को उष्णकटिबंधीय जलवायु बोलते हैं। छत्तीसगढ़ क्या है, इन दोनों के बीच में है। छत्तीसगढ़ के ऊपरी भाग में क्या है, कर्क रेखा गुजरती है, इसलिए यहाँ की जो जलवायु क्या है, उष्णकटिबंधीय जलवायु है। तो याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, आपको कारण भी बता दिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन। इस क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है। आप क्या है कमेंट कमेंट में अगर आपको पहले से पता है ना तो आप कमेंट में भी करते रहना, ठीक है, कमेंट करते रहिएगा, आपको पहले से पता है तो। बाकी अगर आपको पता है तो आपको रिवीजन भी कीजिए, ठीक है। निम्न में से कौन सा स्थान इस राज्य का चेरापूंजी के नाम से जाना जाता है? तो कौन सी स्थान इस राज्य का चेरापूंजी के नाम से जाना जाता है? तो हमारा ये है अबूझमाड़, ठीक है। अबूझमाड़ को क्या है, चेरापूंजी के नाम से जाना जाता है। कहाँ है? तो ये किस जिले में है? तो ये जो अबूझमाड़ है ये नारायणपुर जिले में है। चैतुरगढ़ को किस नाम से जाना जाता है? तो देखो चैतुरगढ़ को छत्तीसगढ़ की कश्मीर बोलते हैं, ठीक है। चैतुरगढ़ को क्या है, छत्तीसगढ़ का कश्मीर बोलते हैं, इंपॉर्टेंट है। भोरमदेव कहाँ है? भोरमदेव मंदिर कहाँ है? तो कवर्धा में। भोरमदेव वन्य जीव अभ्यारण्य भी है जो छत्तीसगढ़ का सबसे नया वन्य जीव अभ्यारण्य है, जो 2001 में इसकी स्थापना हुआ था। तो इस तरीके से आपको चीज़ों को याद करना है, एक बार रिवीजन कर लेंगे। कोई भी चीज़ आता है तो आपको रिवीजन करने का प्रयास करना चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को देखेंगे। देखिए छत्तीसगढ़ में स्थित गर्म पानी के उस सोते का नाम बताइए जो पूरे वर्ष लगातार बहता रहता है और जिससे औषधीय गुणों से युक्त माना जाता है। तो हमारा इस क्वेश्चन का क्या है सही आंसर कौन है? तो हमारा ऑप्शन ए, ठीक है। ये जो ताता पानी है जो छत्तीसगढ़ के बलरामपुर जिले में है, यहाँ क्या है लगातार गर्म की क्या है, गर्म पानी की फव्वारे निकलता रहता है, ठीक है। और इसमें सल्फर, इसकी जो पानी है उसमें क्या है सल्फर पाई जाती है, जिससे जो चर्म रोग है, ठीक है, अगर चर्म रोग वाले ये इस पानी में नहाते हैं तो क्या है चर्म रोग का भी ठीक हो जाता है, ठीक है। तो इसलिए क्या है इसे औषधि गुणों से युक्त माना जाता है। इंपॉर्टेंट है, बलरामपुर जिले में है, सब चीज़ को आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये रहा हमारा। देखिए इसका आप डिटेल पढ़ना चाहेंगे तो डिटेल भी पढ़ सकते हैं, बाकी आपको डिटेल को ही आपको बता दिया हूँ, ठीक है, क्वेश्चन में ही। चलिए ये जो हमारा क्वेश्चन है इस क्वेश्चन को देखेंगे। छत्तीसगढ़ की अधिकांश वर्षा मानसून के किस शाखा में जरूर होती है? ठीक है, मतलब कहने का मतलब है कि छत्तीसगढ़ में जो वर्षा होती है वो किस मानसून के शाखा से होती है? तो हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, बंगाल की खाड़ी की, की शाखा से छत्तीसगढ़ में 90% वर्षा होती है, ठीक है, 90% वर्षा होती है। अरब अरब सागर की शाखा से कितना परसेंट? 10% होती है। छत्तीसगढ़ में वर्षा किस प्रकार के मानसून से होता है? तो दक्षिण पश्चिम मानसून से, ठीक है, दक्षिण पश्चिम मानसून से क्या होता है छत्तीसगढ़ में पूरा वर्षा होती है, ठीक है। अगर जो दक्षिण पश्चिम मानसून है भारत के विशिष्ट आकृति के कारण दो भागों में विभक्त हो जाता है और एक शाखा को बंगाल की खाड़ी की शाखा बोलते हैं, जिससे छत्तीसगढ़ की अधिकांश वर्षा होती है नब्बे परसेंट, और दूसरी शाखा इसकी अरब सागर की शाखा है, जहाँ से छत्तीसगढ़ में केवल दस परसेंट ही वर्षा होती है। वर्षा के संबंध में और चीज़ है, ये पूरा वर्षा ऋतु में होता है। अगर शीत ऋतु में छत्तीसगढ़ में वर्षा किस कारण होता है ऐसा पूछेगा तो देखो, शीत ऋतु में जो वर्षा है छत्तीसगढ़ में वो पश्चिमी गर्त या पश्चिमी विक्षोभ या वेस्टर्न डिस्टर्बेंस से छत्तीसगढ़ में वर्षा होती है। तो इन सभी चीज़ों को आपको याद रखना है। देखो आपको बहुत सारा चीज़ आपको रिवीजन भी करा रहा हूँ, ठीक है। पसंद आ रहा है तो बिल्कुल आप लोग लाइक कर दिया करो, ठीक है। लाइक करके आपको शेयर करना है, क्योंकि यार देखो हमें भी आपको सपोर्ट की ज़रूरत है, ठीक है। तो आप हमारा मदद कैसे कर सकते हो, जैसे मैं आपका मदद, आपको जानकारी, आपको तैयारी में थोड़ा सा मदद करके कर रहा हूँ, उसी प्रकार आप अपना मदद हमें भी कर सकते हो इसको शेयर करके। तो शेयर बिल्कुल कर दिया करो, ठीक है। मई माह में उष्णकटिबंधीय चक्रात के कारण है, ठीक है। मई माह में जब उष्णकटिबंधीय चक्रात होता है तो उसका क्या कारण है पूछा है, तो हमारा ऑप्शन ये है बी, पश्चिमी विक्षोभ, ठीक है। मई माह में जो उष्णकटिबंधीय चक्रात होता है तो इसका मुख्य कारण है पश्चिमी विक्षोभ, ठीक है, याद रखेंगे। और जो मई महीना है, ठीक है, ये जो मई माह है ये छत्तीसगढ़ का सबसे क्या है, गर्म महीना है, ठीक है। मई माह में कहा छत्तीसगढ़ का सबसे गर्म महीना। इस समय जो छत्तीसगढ़ के मैदानी इलाकों में एक शुष्क एवं गर्म हवाएं चलती हैं उसे क्या बोलते हैं, लू बोलते हैं, लू, ठीक है। अगर आप देखो छत्तीसगढ़ के जलवायु वाला वीडियो नहीं देखे होंगे तो जाकर देख लेना, ठीक है, क्योंकि उसमें पूरा डिटेल से आपको बताया हूँ। और मार्च माह है छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक दैनिक तापांतर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ठीक है, ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को आप देखेंगे, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। छत्तीसगढ़ राज्य में सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र, इस क्वेश्चन को बहुत बार पूछे गए हैं, आगे भी पूछे जाएंगे, ठीक है। छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र आपको बताना है, तो कौन है, तो छत्तीसगढ़ में देखो ये जो है ऑप्शन सी, हमारा ये जो ऑप्शन सी है छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब देखो इसमें से याद रखना है आपको सभी चीज़, इसमें का चारों ऑप्शन से आपको क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। तो पहला पूछ देंगे केशकाल घाटी कहाँ है, तो केशकाल घाटी आपका कहाँ है, तो कोंडागांव जिले में, ठीक है। कोंडागांव जिले में है केशकाल घाटी। और केशकाल घाटी में कितने मोड़ है करके पूछते हैं, तो केशकाल घाटी में बारह मोड़ है। और केशकाल घाटी में ही क्या है, तेलिन माता का मंदिर है। देखो तीन क्वेश्चन एक ही ऑप्शन से आपका क्लियर हो गया। छुरी उदयपुर की पहाड़ी, ठीक है, छुरी उदयपुर की पहाड़ी कौन कौन से में है, तो देखो आपका सरगुजा में है, कोरबा में है और रायगढ़ में है। तीन जिले में ये क्या है, फैला हुआ है।
जो छुरी मतरिंगा की पहाड़ी है अंबिकापुर में, ठीक है, वहाँ से रिहंद नदी का उद्गम होता है। रिहंद नदी पर सूरजपुर जिले में रक्स गंडा जलप्रपात है। सभी चीज़ को आपको याद रखना है। ये रामगढ़ की पहाड़ी कहाँ है? रामगढ़ की पहाड़ी से आपको याद रखना है, रामगढ़ की पहाड़ी सरगुजा में है। रामगढ़ की पहाड़ी में तीन गुफा है, सीता बेंगरा, जोगी मारा गुफा और लक्ष्मण बेंगरा। तो उसमें आपका सीता बेंगरा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सीता बेंगरा में है सीता नाट्यशाला, जो विश्व के सबसे प्राचीनतम क्या है, नाट्यशाला है। याद रखेंगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो आपको वादा किया था तीस क्वेश्चन तक कराने का, ठीक है, लेकिन आपका ये अभी अभी तक ही चालीस क्वेश्चन आपका क्लियर हो चुका है, ठीक है। तो आगे आप बने रहिए हमारे साथ, आपको बहुत अच्छे से आपको हर चीज़ों के बारे में आपको बताया जाएगा। चलिए, भारत के संदर्भ में छत्तीसगढ़ के किस भू आकृति प्रदेश के अंतर्गत आता है? कहने का मतलब है कि भारत के संदर्भ में छत्तीसगढ़ किस भू आकृति प्रदेश के अंतर्गत आता है, तो किस भौगोलिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है, तो हमारा ये वाला ऑप्शन प्रायद्वीपीय उच्च भूमि, ठीक है, प्रायद्वीपीय उच्च भूमि के अंतर्गत हमारा ये छत्तीसगढ़ आता है। इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। अगर इसको आप ये, इसका मतलब यह है कि भौगोलिक दृष्टि से छत्तीसगढ़ किस प्रदेश के अंतर्गत आता है, भौगोलिक दृष्टि से देखो छत्तीसगढ़ प्रायद्वीपीय पठार या प्रायद्वीपीय उच्च भूमि के अंतर्गत आता है, ठीक है। अगर जैव भौगोलिक दृष्टि से छत्तीसगढ़ किस के अंतर्गत आता है पूछेंगे तो दक्कन जैव क्षेत्र, ठीक है। जैव भौगोलिक दृष्टि से छत्तीसगढ़ किसके अंतर्गत आता है पूछेंगे तो दक्कन जैव क्षेत्र के अंतर्गत। तो इम्पोर्टेंट है ना, सभी चीज़ों को आपको अच्छे से समझना है, हर चीज़ को। चलिए देखिए यहाँ पर भी लिखा है, ठीक है, अगर आपको पूछ देगा, ठीक है, एक चीज़ है इसमें आपको क्लियर कर देता हूँ। देखो जैव भौगोलिक के दृष्टि से पूछेगा तो दक्कन, दक्कन के पठार के अंतर्गत आता है, ठीक है, दक्कन जय क्षेत्र, पठार नहीं है, दक्कन जय क्षेत्र के अंतर्गत आता है छत्तीसगढ़। अगर भौगोलिक दृष्टि से पूछेगा तो प्रायद्वीपीय पठार के अंतर्गत आता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, इन सभी फैक्टों को आपको अच्छे से समझना है, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन को पूछते हैं ना, बहुत बार पूछते हैं, क्योंकि ये ना कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन होता है, कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन है, इसलिए इसको पूछते हैं। देखिए ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को देखेंगे। छत्तीसगढ़ राज्य में कोटरी बेसिन छत्तीसगढ़ के किस दिशा में स्थित है? तो देखो जो कोटरी बेसिन है छत्तीसगढ़ के किस दिशा में स्थित है, तो हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी, दक्षिण पश्चिम दिशा में स्थित है। कोटरी नदी क्या है? इंद्रावती नदी का सहायक नदी है। कोटरी नदी का प्राचीन नाम क्या है? परलकोट। परलकोट किस नदी का नाम है? तो कोटरी नदी का ही नाम है परलकोट। जैसे आपको परलकोट याद आता है तो परलकोट विद्रोह आपको याद आना चाहिए। परलकोट विद्रोह कब हुआ था? तो 1825 में हुआ था, 1824-25 में, ठीक है।
और परलकोट विद्रोह के नेता कौन थे? परलकोट विद्रोह के नेता कौन थे? तो गेंद सिंह थे। और गेंद सिंह को क्या है, छत्तीसगढ़ का प्रथम शहीद बोला जाता है। अगर आपको प्रथम शहीद आया तो उसमें आपको एक कंफ्यूजन होता है कि वीर नारायण सिंह है या गेंद सिंह है। तो गेंद सिंह क्या है, छत्तीसगढ़ का प्रथम शहीद है। और वीर नारायण सिंह कौन है? वीर नारायण सिंह स्वतंत्रता संग्राम के दौरान छत्तीसगढ़ की प्रथम शहीद है। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है ना, इतना डिटेल आपको कोई नहीं बताएगा, मैं बहुत ज़्यादा डिटेल आपको बता रहा हूँ हर क्वेश्चन से रिलेटेड करके, ठीक है। चलिए ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन है, देखेंगे इस क्वेश्चन को। कौन सा जिला वृष्टि छाया प्रदेश के अंतर्गत आता है? तो कौन सा जिला वृष्टि छाया प्रदेश के अंतर्गत आता है? तो हमारा इस क्वेश्चन का ऑप्शन देखेंगे तो ऑप्शन बी, ठीक है, ऑप्शन बी क्या है, वृष्टि छाया प्रदेश के अंतर्गत आता है कवर्धा जिला, ठीक है। वृष्टि छाया प्रदेश के अंतर्गत मुख्य रूप से क्या है, यही आता है। लेकिन मैकल श्रेणी कहाँ कहाँ फैला है? तो मैकल श्रेणी आपका गौरेला पेंड्रा मरवाही में फैला है, ठीक है, गौरेला पेंड्रा मरवाही, मुंगेली जिला, ठीक है, और कवर्धा जिला, खैरागढ़ छुईखदान गंडई जिला और राजनांदगांव के डोंगरगढ़ तहसील। तो इतने एरिया में क्या है वो फैला है, मतलब उसके सभी इलाके में नहीं फैला है, उसके कुछ कुछ एरिया में ही फैला है। तो याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन। देखो ये भी किसी न किसी एग्जाम में आया हुआ है, छत्तीसगढ़ का मैदान का ढाल किस ओर है? तो आपको बहुत अच्छे से जो डिटेल क्लास पढ़ते हैं उसमें आपको बता दिया हूँ, पूर्व की ओर है, क्योंकि छत्तीसगढ़ की जितने भी नदी है वो पूर्व की ओर बहती है, ठीक है। मैदान की जहाँ नदी बहेगा उसकी ढलान उस तरफ होगा, याद रखना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन, देखेंगे इस क्वेश्चन को ध्यान से देखना है, ठीक है। ये क्या है, कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन को पीएससी 2015-16 में पूछा गया था। छत्तीसगढ़ में निम्नलिखित समूह में से किस समूह के जिलों की सीमा दूसरे राज्यों को स्पर्श नहीं करता है? तो स्पर्श नहीं करता है उसको आपको पूछेंगे तो देखो आपको इसमें देखना है, ठीक है, कुछ कुछ चीज़ें आपको बताना हूँ। जैसे आपको पहले क्या है, ऑप्शन काटना सीखना है, ठीक है। इस तरीके से कोई भी चीज़ आता है तो आपको क्या है, पहले ऑप्शन काटना है। तो ऑप्शन में देखो धमतरी क्या है, धमतरी जिला की जो सीमा है वो कहाँ पड़ता है, उड़ीसा में। तो इस क्वेश्चन क्या है, ये, ये हमारा ऑप्शन नहीं हो सकता है, ठीक है। दुर्ग, रायपुर, धमतरी, तो यहाँ भी धमतरी है, ठीक है, मतलब ये भी हमारा ऑप्शन नहीं होगा, ठीक है। देखो ये वाला है तो इस वाला में देखो कोरबा, रायपुर, दुर्ग, सरगुजा, तो ये क्या है, सभी हमारा क्या है, लैंड लॉक्ड प्रदेश है, ठीक है, लैंड लॉक्ड जिला है, मतलब लैंड लॉक्ड जिला है, मतलब इस क्वेश्चन का हमारा सही आंसर कौन होगा, तो हमारा कोरबा, रायपुर और दुर्ग और सरगुजा होगा, ठीक है। यहाँ भी धमतरी है, देखो ऑप्शन डी में, तो ये भी हमारा नहीं सकता, तो ये हमारा जो सही आंसर है ऑप्शन सी है। मतलब आपको ऑप्शन को काटना भी सीखना है, ठीक है। अगर आपको कोई चीज़ पता नहीं है तो आप ऑप्शन काटेंगे, एक चीज़ को लेकर ही आप क्या है सही आंसर कर सकते हो, लेकिन आपको उसके लिए क्या है लगातार मेरा वीडियो देखते रहना है, आपको बहुत सारा ट्रिक भी बताता रहता हूँ, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी छत्तीसगढ़ में भू आवासित जिलों की संख्या कितनी हो गई है? तो ग्यारह हो गई है, ठीक है। इसमें दस दिखा रहा है, ये अपडेटेड नहीं हुआ है तो ग्यारह है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ के मध्यवर्ती मैदानों को किस नाम से जाना जाता है? ठीक है, छत्तीसगढ़ के मध्यवर्ती मैदानों को किस नाम से जाना जाता है? तो मध्य भारत का धान के कटोरा के नाम से जाना जाता है, ठीक है। ऐसा क्यों बोला जाता है? तो इसका मतलब कहीं नहीं है कि छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा धान का उत्पादन होता है। देखो छत्तीसगढ़ में धान का उत्पादन नहीं होता है सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा होता है पश्चिम बंगाल में। पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा धान का उत्पादन होता है। लेकिन छत्तीसगढ़ को क्यों धान का कटोरा बोलते हैं? तो देखो छत्तीसगढ़ को भारत संघ का धान का कटोरा इसलिए कहा जाता है क्योंकि उसके भू आकृति है, मतलब भूमि की आकृति, भौगोलिक जो आकृति है वो वैसा है, इसलिए उसको बोलते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को पीएससी में पूछे थे, कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन है, तो आपको आपको कारण भी बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो ये क्वेश्चन को क्या है, कूट के आधार पर इसको चुनना है, ठीक है। कूट दिया हुआ है, उस कूट का उपयोग करके आपको इस क्वेश्चन का आंसर करना है, ठीक है। चलिए मैं इसको थोड़ा से वो करता हूँ, ठीक है। इसमें कूट ए दिया है, कूट बी दिया है, ठीक है, मतलब सूची ए सूची बी है, उसको आपको मिलाना है। तो देखो पहले हम क्या है, छत्तीसगढ़ इस राज्य का शिमला किसको बोलते हैं? तो इस राज्य का शिमला देखो मेन पार्ट को बोलते हैं, तो हमारा तीन, यहाँ पर आप तीन लिखना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए यहाँ पर आप तीन लिखेंगे क्योंकि छत्तीसगढ़ का शिमला कौन है, मेन पार्ट है। सालवनों का द्वीप किसको बोलते हैं? तो बस्तर का सालवनों को द्वीप बोलते हैं, तो हमारा चार लिखना। इस राज्य का प्रथम जैव प्रौद्योगिकी कहाँ है? तो यहाँ है आपका अंबिकापुर में, तो एक लिखना। छत्तीसगढ़ का चित्तौड़ कौन है? तो लाफागढ़, तो दो, ठीक है। तो जिस ऑप्शन में हमारा तीन चार एक दो रहेगा वो हमारा क्या है, इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा। तो हमारा ये वाला ऑप्शन देखो, ऑप्शन सी क्या है, हमारा सही आंसर है, ठीक है। तीन चार एक दो हमारा क्या है, सही आंसर है। तो इस तरीके से आपको कुछ चीज़ों को सॉल्व करते चले जाना है, इससे आपको जरूर फायदा मिलेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को देखेंगे, ठीक है। छत्तीसगढ़ राज्य के रायपुर जिला से सीमा लगती है, तो रायपुर जिला से किसकी सीमा लगती है? तो बहुत ही आसान है, ठीक है, दुर्ग जिला की सीमा लगती है, बाकी इनमें से कोई जिला का सीमा नहीं लगता है, बहुत बहुत दूर दूर में है रायपुर जिले से, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन। देखो इस क्वेश्चन भी बहुत इजी है। छत्तीसगढ़ में निम्नलिखित किस क्षेत्र को दक्षिण बस्तर के रूप में जाना जाता है? किसको दक्षिण बोलता बोलते हैं? तो दंतेवाड़ा को दक्षिण बस्तर बोलते हैं। दंतेवाड़ा का नाम देखो, दंतेवाड़ा बना कब था? उन्नीस सौ अंठानवे में बना था, तब इसका नाम दंतेवाड़ा था। लेकिन जैसे ही 2003 में क्या हुआ, इसका नाम को बदल दिया। इसका नाम को बदल कर क्या किया गया? तो दक्षिण बस्तर दंतेवाड़ा किया गया। और कांकेर है, कांकेर का भी उन्नीस सौ अंठानवे में निर्माण हुआ था, लेकिन जैसे ही 2003 में क्या है, उसका नाम बदल के उत्तर बस्तर कांकेर बोल दिया। तो दोनों चीज़ को आपको याद रखना है। चलिए ज़्यादा टाइम नहीं करते हैं, यहाँ से ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को आप देखेंगे, ठीक है। वृष्टि छाया वाले क्षेत्र किस जिले में है? तो वृष्टि छाया क्षेत्र किस जिले में है? तो आपको पहले बता चुके हैं आपके कहाँ है, कवर्धा में है, इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं, ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन, देखेंगे, ठीक है। इनमें से कौन सा जिला नर्मदा बेसिन का हिस्सा है? देखो इनमें से कौन सा जिला है, क्या है वो नर्मदा बेसिन का है पूछा है। तो देखो इस क्वेश्चन का क्या है पूरा विवादित है, ठीक है, ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है क्योंकि ये जो जिला है, ठीक है, राजनांदगांव नहीं है, नर्मदा बेसिन के अंतर्गत कोरबा आता है, कोरबा नहीं कवर्धा आता है, ठीक है, कवर्धा आता है। नर्मदा बेसिन के अंतर्गत कौन सा जिला आता है? तो कवर्धा जिला आता है, बंजर एवं टांडा नदी, ठीक है, नर्मदा की सहायक नदी है छत्तीसगढ़ में, तो इम्पोर्टेंट है। चलो इसको हटा दो, इसको आपको याद नहीं रखना है, ठीक है। चलिए ये राजनांदगांव जिले में बहने वाली बंजर एवं टांडा राजनांदगांव में ही बहता ही नहीं है, ठीक है, कहाँ बहता है ये? कवर्धा में बहता है, तो आप इसको वो कर देंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, इसको आप हम लोग स्किप कर देते हैं, इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए। इस क्वेश्चन को देखना, इस क्वेश्चन को आपको यही से समझ आ जाएगा, इस तरीके से क्वेश्चन से घबराना नहीं है, ठीक है, इसको पढ़ना है पहले। उत्तरी छत्तीसगढ़ में बघेलखंड पठार का पूर्वी भाग स्थित है, हाँ बिल्कुल सही है, पूर्वी बघेलखंड का पठार पढ़े हैं हम लोग। दक्षिण दक्षिणी है, ठीक है, छत्तीसगढ़ का रन के नाम से जाना है, बिल्कुल सही, लेकिन छत्तीसगढ़ का मध्य भाग छोटा नागपुर के पठार से घिरा है, ये बिल्कुल गलत है। तो हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है? ऑप्शन बा। तो हमारा ये जो बी ऑप्शन है, ठीक है, हमारा कौन से ऑप्शन है, ये जो बी ऑप्शन है, ऑप्शन अ और ब सही है, ठीक है। तो हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन बी, ठीक है। चलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। ये रहा, शायद ये हमारा क्या है, लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, ये लास्ट क्वेश्चन है, इसको आपको बताना है, ठीक। प्रकृति द्वारा भूमि के अंदर बनाया गया अद्भुत भूमिगत गुफा है, तो अद्भुत भूमिगत गुफा कौन है? तो ये हमारा कुटुमसर की गुफा है, ठीक है। कुटुमसर की गुफा कहाँ है? तो बस्तर में है। कहाँ है? बस्तर में है। किसके अंतर्गत है? तो कांगेर घाटी नेशनल पार्क का। देखो कांगेर घाटी जो नेशनल पार्क का है बस्तर में है, ठीक है, और यहीं पर है कुटुमसर की गुफा, इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। चलिए आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करो। जैसे मैं आपको इतने अच्छे से कंटेंट आपको बता रहा हूँ, अच्छे से समझा रहा हूँ, तो हमें भी आपसे अपेक्षा है कि आप भी हमारा क्या है सहयोग करेंगे, ठीक है। आपका दिन शुभ हो, मेहनत करते रहिए और निखरते रहिए। Thank you.